हर हर महादेव साथियों, आज हम महामृत्युंजय मंत्र की व्याख्या करने वाले हैं। महामृत्युंजय मंत्र हम सबको मालूम है। महामृत्युंजय मंत्र को रुद्र मंत्र, त्र्यंबक मंत्र या मृत संजीवनी मंत्र भी कहा जाता है। ऋग्वेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद इन तीनों में इसका उल्लेख मिलता है। ऋग्वेद सबसे पुराना 7.59.12, यजुर्वेद 3.60, अथर्ववेद 14.1.17, मतलब उसका जो अध्याय है उसमें जो सर्ग है और उसमें जो छंद है या श्लोक है। तो इसमें ये जो इसमें जो रुद्र अध्याय होता है उसमें ये मंत्र मिलता है तीनों के उसमें। इसमें शिव जी की स्तुति गाई गई है, शिव जी की स्तुति की गई है और शिव जी को मृत्यु को जीतने वाला देवता माना गया है, ऐसा बोला जाता है। इस मंत्र की रचना मार्कंडेय ऋषि ने की थी। महामृत्युंजय मंत्र के 33 अक्षर हैं, जो कि महर्षि वशिष्ठ के अनुसार 33 कोटि देवताओं को द्योतक हैं, उसको रिप्रेजेंट करते हैं। उन 33 कोटि देवताओं में 8 वसु, 11 रुद्र, 12 आदित्य, 1 प्रजापति और 1 षटकार हैं। इन 33 कोटि देवताओं की संपूर्ण शक्तियां महामृत्युंजय मंत्र में निहित होती हैं, जिससे महामृत्युंजय का पाठ करने वाला प्राणी दीर्घायु तो होता ही है, अधिक आयु को प्राप्त करता ही है, साथ ही वह निरोग, ऐश्वर्ययुक्त, धनवान भी हो जाता है। महामृत्युंजय मंत्र का पाठ करने वाला प्राणी हर दृष्टि से सुखी एवं समृद्धशाली होता है। भगवान शिव की अमृतमयी कृपा उस पर निरंतर बरसती रहती है। तो आइए शुरू करते हैं महामृत्युंजय मंत्र का क्या अर्थ है। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्योर्मुक्षीय यमामृतात्। इसमें ओम से मंत्र को शुरू भी किया जाता है। ओम त्र्यंबकम यजामहे मंत्र है त्र्यंबकम। इसके दो भाग हैं। पहला भाग है त्रि, त्रि का मतलब क्या होता है? तीन, तीन, और अंबकम दूसरा जो है वो है अंबकम। अंबकम का मतलब, अंबक का मतलब होता है आंख, नेत्र, जिसको आप बोलते हैं आंखें या नेत्र बोलते हैं इसको, आईज।
आईज। तो तीन आंखों वाले सृष्टि में केवल और केवल एक देवता हैं, वो हैं शिव, जिनकी तीन आंखें हैं। नाम भी ले सकते थे यहाँ पे ओम शिव जी यजामहे, लेकिन होता क्या है कि हम उपमा दे करके कृपा सिंधु हैं, करुणा के सागर हैं, मुरलीधर सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। अब श्री कृष्ण बोलते हैं और नहीं तो श्री कृष्ण की जगह अगर बोला मुरलीधर तो समझ जाते हैं कि वही वो कृष्ण जी की बात हो रही है, है ना। सर चापधर, जिनके हाथ में धनुष और बाण है, राम जी। गदाधर एक नाम होता है गदाधर, हनुमान जी। तो ऐसे ही जो उनका एक स्पेसिफिकल, स्पेसिफिक आइडेंटिफिकेशन है उससे उनकी पहचान की जाती है। तो त्रिअंबकम, इसका मतलब हुआ त्रिअंबकम मतलब तीन नेत्रों वाले। यजामहे, यज का मतलब होता है पूजा, पूजन करना, और महे का मतलब होता है श्रेष्ठ। जैसे आपको बताता हूं मैं, एक वर्ड हम यूज करते हैं यजमान। यजमान का मतलब क्या होता है? जो पूजा को धारण करता है वह व्यक्ति कहलाता है यजमान। जैसे आप एक वर्ड यूज होता है बुद्धिमान। भाई बुद्धिमान कौन होता है? जो बुद्धि को धारण करता है उसको कहते हैं बुद्धिमान। बुद्धि को धारण करने वाला, पूजा को धारण करने वाला यजमान होता है। यज मतलब पूजा। महे, महे मतलब श्रेष्ठ। जैसे कि पितामहे, पितामह बोलते हैं ना हम, मतलब हमारे पिताजी के भी पिताजी और उनके भी पिताजी, उनको बोलते हैं पितामहे। पितामह है हमारे ये। तो महे का मतलब होता है पिता के पिता के पिता, मतलब हाईएस्ट डिग्री। पिता के पिता को दादा बोलेंगे और उनके भी पिता पितामह कहलाते हैं, बड़े दादा हमारे। तो पितामह जैसे होता है, महे का मतलब होता है और उच्च कोटि वाले और ऊपर वाले। तो जिनका पूजन किया जाता है हाईएस्ट डिग्री ऑफ वर्कशिप, मतलब सच्ची श्रद्धा से, सच्ची भक्ति से, जो पूजाओं में भी सबसे ऊंची पूजा जिनकी की जाती है, वैसे यजामहे। कौन? शिवजी, जिनकी तीन आंखें हैं, जो कि सुगंधिम, जो कि सुगंध फैलाते हैं, एक अच्छी फीलिंग, फ्रेग्रेंस फील होती है। पुष्टि, पुष्टि का मतलब होता है स्ट्रांग। हष्ट पुष्ट एक वर्ड आपने सुना होगा, हष्ट पुष्ट, जो पहलवान होते हैं, जो अच्छा खाते पीते हैं, उन बलशाली हो जाते हैं। तो हष्ट का मतलब होता है ताकतवर, भरा हुआ शरीर, और पुष्ट का मतलब होता है भरा हुआ। तो हष्ट पुष्ट मिलाकर के, दोनों मिलाकर के एक ऐसे शरीर जो कि बलशाली है, भरा हुआ है, जिसमें काफ़ी ताकत है, तो उसको देने वाले जिनके नाम से सुगंध होती है, जो कि पुष्टि देते हैं हमको, वर्धनम मतलब बढ़ाने वाला, ये तो सबको मालूम है, वर्धन करना, वर्धन मतलब बढ़ाने वाला। तो शिव जी कैसे हैं? सुगंधिम है और पुष्टिवर्धनम है, ताकत को, बॉडी को स्ट्रांग बनाते हैं, मन को स्ट्रांग बनाते हैं। उर्वरुक, उर्वरक, उर्वरक आपने सुना होगा, उर्वरक का मतलब होता है बढ़ाने वाला। फर्टिलाइजर खेतों में जो डाला जाता है उर्वरक, फर्टिलाइजर डालने से जो मिट्टी की ताकत है उसको क्या मिलती है, उसको सपोर्ट मिलती है और फसल और अच्छी हो जाती है, तो उर्वरक उसको कहते हैं। और ऐसे यहाँ पे इसका उर्वरक का मतलब तरबूज या बेल वाला कोई फल, तरबूज या कई लोग इसको ककड़ी से भी कंपेयर करते हैं, बेल में जो फल लगता है। तो जो मंत्र है उसका तात्पर्य पहले भाव आपको बता दूं। भाव ये है कि हे प्रभु, हे शिवजी, आप हमारी इस जीवन में अकाल मृत्यु ना हो पाए। अकाल मृत्यु मतलब जितना जीवन हमको भगवान ने, ऊपर वाले ने दिया है, हम पूरा जीवन अच्छे से जी करके, संतृप्त होके, खुश होकर के, खुशी खुशी संसार को विदा करें। हम अमृत भी नहीं चाहते, हम ऐसा भी नहीं चाहते कि हम अमर हो जाएं। अभी आगे आएगा इसमें अमृताम मां अमृताम, मतलब हम, हम अमर नहीं होना चाहते हैं, लेकिन हम जितना भी, ऐसा ना हो कि किसी एक्सीडेंट में, किसी भयंकर बीमारी से, किसी क्लेश के कारण आत्महत्या लोग कर लेते हैं, इस सब को क्या बोलते हैं? अकाल मृत्यु। हत्या हो जाना अकाल मृत्यु। बहुत सारे ऐसे कारण हो सकते हैं। मृत्यु बहुत, एरोप्लेन का क्रैश हो गया, ट्रेन रोड पे कहीं भी, तो ऐसी मृत्यु हमारी ना हो। हम अपनी नैसर्गिक जिंदगी जिएं और जब हमारा समय आ जाए, जिस तरह से तरबूज या ककड़ी पक जाने पर अपने आप बंधन से मुक्त हो जाती है और मृत्यु को प्राप्त हो जाती है, तो यहाँ पर।
इसका मतलब हुआ, इसको तरबूज या ककड़ी भी बोला जाता है। उर्वारुकमिव, जिस तरह से तरबूज या ककड़ी या कोई बेलदार फल पक जाने के बाद बंधनान, बंधनों से मुक्त हो जाती है, अपने आप टपक जाएगा। पक करके पेड़ में अगर फल अपने आप टपक गया तो इसका मतलब है उसने अपनी पूर्ण आयु कर दी। अगर बीच में ही किसी ने पत्थर मार के उसको गिरा दिया तो वो अकाल मृत्यु हो गई। कच्चे में ही उसको तोड़ दिया, वो अकाल मृत्यु कहलाती है। तो पक करके अपना जीवन जी करके हम अपने बंधनों से मुक्त हो जाएं, मृत्यु से मृत्यु प्राप्त करके मुक्षीय मोक्ष को प्राप्त करें, मतलब अलग हो जाएं। मृत्यु और मुक्षीय ना माँ मतलब नहीं, अमृतात, हम अमर नहीं होना चाहते, हम अमर नहीं होना चाहते, लेकिन हम अपनी जिंदगी पूरी जी करके, अच्छे से जी करके, ठीक उसी प्रकार से इस संसार से, बंधन से, सांसारिक बंधन से मुक्त होकर के मृत्यु को प्राप्त करें, जिस तरह से कोई बेल में लगा हुआ तरबूज या ककड़ी या कोई भी फल नैसर्गिक रूप से, प्राकृतिक रूप से पक करके गिर जाता है। इस मंत्र का ये उद्देश्य होता है। इसमें 33 शब्द का यूज हुआ है, 33 कोटि देवताओं का यूज हुआ है। एक बार देख लीजिए पूरे, इसका मतलब क्या हुआ। त्रिनेत्रों वाले मतलब शिवजी, आप पूजा में सर्वश्रेष्ठ हैं, आप सुगंध को, जीवन को सुगंधित करने वाले हैं, पुष्ट करने वाले हैं, उसका बढ़ाने वाले हैं, जीवन में सुगंध को, खुशी को और पुष्टता को बढ़ाने वाले हैं। जिस तरह से तरबूज या ककड़ी या कोई बेलदार फल पकने के बाद नैसर्गिक रूप से, प्राकृतिक रूप से अपने बंधनों से मुक्त होकर के मृत्यु को प्राप्त होती है, मुक्त हो जाती है, मोक्ष को प्राप्त हो जाती है, उस तरह से हम भी इस जीवन को जी करके मृत्यु आने पर प्राकृतिक रूप से इस संसार से मुक्त हो जाएं। हम अमृत मामृतात, हम अमर नहीं होना चाहते। फिर इस मंत्र में एक होता है मृत संजीवनी मंत्र। जो व्यक्ति बिल्कुल मृत्युशैया तक पहुंच गया हो, ऐसा बोला जाता है कि ये मंत्र उसमें भी प्राण संचार कर देता है, उसमें भी प्राणों का संचार हो जाता है। इतना ताकतवर ये मंत्र है। वो क्या है? ओम होम जूम सह ओम भूर्भुवः स्वः ओम त्रयंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्योर्मुक्षीय मामृतात्। ओम स्वः भुवः भूः ओम सह जूम होम ओम। इस पूरे मंत्र को बोला जाता है मृत संजीवनी महामंत्र।
महामृत्युंजय मंत्र की उत्पत्ति के बारे में एक पौराणिक कथा प्रचलित है। मृकुंडु करके एक ऋषि हुए हैं जो कि शिवजी के परम भक्त थे। उनके कोई संतान नहीं थी। उन्होंने घोर तपस्या की और शिवजी को प्रसन्न किया। शिवजी ने वरदान दिया, तुम्हारे यहाँ पे एक पुत्र जन्म लेगा क्योंकि तुमने इतनी तपस्या की है, और लेकिन ये पुत्र अल्पायु होगा, इसकी उम्र ज़्यादा नहीं होगी। तो मृकंडु जो ऋषि थे वो बड़े विषाद में घिर गए, दुखी हो गए, क्या करें क्या करें। जब उनकी वाइफ, उनकी पत्नी ने जब उनको उदास देखा तो उन्होंने उनसे पूछा कि हे स्वामी, आप उदास क्यों हैं? तो मृकंडु ऋषि ने बताया कि शिवजी की कृपा से बालक तो उत्पन्न होगा लेकिन अल्पायु होगी। तो उनकी पत्नी ने कहा, कोई बात नहीं, भगवान से हम विनती करेंगे, भगवान की तपस्या करके और जो विधि का विधान है वो बदलने की उनसे हम प्रार्थना स्वीकार करें, ऐसा बोलेंगे। बच्चे का जन्म हुआ, धीरे धीरे वो बड़ा होने लग गया। शिवजी ने बोला था कि इसकी आयु 16 साल तक होगी बस। जब वो बच्चा थोड़ा 13-14 साल का हुआ तब उनके पिता मृकुंडु ऋषि ने उनको बताया, उस बालक का नाम मार्कंडेय था, मार्कंडेय रखा गया कि बेटा तुम्हारी आयु जो है वो ज़्यादा नहीं है। तो जो मार्कंडेय बेटा था उसने बोला कि मैं देखता हूँ, अच्छा कुछ उपाय करता हूँ। तो उन्होंने एक मंत्र की रचना करी। कौन सा मंत्र? यही महामृत्युंजय मंत्र। और वो उस, उस मंत्र का जाप, मंत्र का जाप बार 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 वो करने लगे। निश्चित समय जब उनकी मृत्यु का था उस वक्त यमदूत आए। उन्होंने उस बालक को देखा कि ये बालक तो महामृत्युंजय मंत्र का जाप कर रहा है। तो यमदूतों की हिम्मत नहीं हुई उसको अपने साथ यमलोक ले जाने की, वो वापस लौट गए। जाकर के यमराज को बात बताई। यमराज ने कहा है ऐसे कैसे, जो विधान है वही होना चाहिए, मैं खुद चल के उसका, उसको प्राण हर के यम, यमलोक लेके आऊँगा। तो यमराज जी आए। यमराज जी को देख के वो बेटा डर गया और मंदिर में शिवलिंग के चारों ओर उसने अपने हाथ से अपने से शिवलिंग को आलिंगन करा और जोर जोर से महामृत्युंजय मंत्र का जाप करने लग गया। ये देख करके यमराज को बहुत क्रोध आया और उन्होंने अपना पाश उसकी तरफ फेंका। वो पाश शिव जी के ऊपर भी लगा, जिसको देख करके शिव जी को भयंकर गुस्सा आ गया कि मेरा भक्त जो मेरे सानिध्य में मेरे को अपने हृदय से लगाए हुए और मंत्र का जाप कर रहा है, उसके प्राण तू हरने आया है। तो शिव जी प्रकट हो गए और जब शिव जी प्रकट हुए तो उन्होंने उस विधि का विधान को बदलने का बदल, मतलब मृत्यु जो लिखी हुई थी उसको ही उन्होंने फिर बदल दिया। इस तरह से वो बालक बच गया। मार्कंडेय ऋषि आगे चल करके वो भी एक ऋषि बना, मार्कंडेय ऋषि। तो महामृत्युंजय मंत्र की बारे में जो पौराणिक कथा है वो इस तरह से है। मंत्र की रचना भी उन्होंने की थी और ऐसा बोलते हैं ये बहुत शक्तिशाली मंत्र है। ज़रूरत के अनुसार सवा लाख बार इसका जप किया जाए, ग्यारह हज़ार बार इसका जप किया जाए, ऐसे अलग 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 ज़रूरत के हिसाब से जाप करने से इसमें फ़ायदा मिलता है।